हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के पेज नंबर 22 के इंटेक्स्ट क्वेश्चंस के बारे में। इसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री का सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल फॉर्म में देखने वाले हैं। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले इंटेक्स्ट क्वेश्चन, साथ ही साथ एक्सरसाइज के सॉल्यूशन आप देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। फिलहाल आते हैं क्वेश्चन नंबर वन में। क्वेश्चन नंबर वन दिया है name a device that helps to maintain the potential difference across the conductor, यानी कि potential डिफरेंस को कौन मैनेज करता है, तो वह डिपेंड करेगा battery पे। Battery जितने ज्यादा पावर का होगा या जितना चार्ज होगा उतना ज्यादा potential डिफरेंस हमें देखने को मिलेगा, और जितना कम चार्ज होगा या जितने कम पावर का होगा फिर उस बेसिस पे potential डिफरेंस भी हमारा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये सिंपल फॉर्म में किस पर डिपेंड करता है, दैट इज इलेक्ट्रिक सेल, या फिर हम लोग बात करें तो battery. सेकेंड दिया है what is meant by the saying the potential difference between two points is one volt, है ना, यानी कि दो, है ना, सिंपल फॉर्म में दो एंड है, दो एंड के बीच में potential डिफरेंस को हम लोग वन वोल्ट कब बोलेंगे, तो सिंपल फॉर्म में V का फॉर्मूला पता है, V इक्वल्स टू फॉर्मूला होता है क्या, W बाई Q, है ना, V इक्वल्स टू क्या होता है फॉर्मूला W बाई Q। अगर हमें वन वोल्ट battery है, है ना, अगर हमारे पास potential डिफरेंस जो है दो एंड का एक वोल्ट है, इसका मतलब वहां से क्या करेगा, एक जूल एनर्जी पास करेगा पर coulomb इलेक्ट्रिक, मतलब क्या होगा कि जब एक coulomb चार्ज फ्लो होगा या फिर एक coulomb चार्ज को फ्लो होने के लिए अगर एक जूल वर्क डन किया जाएगा तो फिर उस potential डिफरेंस को सिंपल फॉर्म में हम लोग क्या बोलेंगे, वन वोल्ट potential डिफरेंस बोलेंगे। तो सिंपल फॉर्म में डेफिनेशन देखो क्या है, the potential difference across two points is said to be one volt. One volt कब कहा जाएगा, if one joule of work done is moving one coulomb of electric charge, यानी कि एक coulomb इलेक्ट्रिक चार्ज को फ्लो करने के लिए अगर एक जूल एनर्जी का रिक्वायरमेंट होता है, फिर उस potential डिफरेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, that is one volt potential difference. Simple form में था यार, बस फॉर्मूला अगर आपको याद हो गया ना, V equals to W by Q, या किसी भी यूनिट्स के बारे में अगर आपसे डिफाइन करने पूछ रहा है ना, कुछ नहीं करना, आपको फॉर्मूला लिखना है, वन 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 सबको कर देना है, उस बेसिस पे आप आराम से डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। आ जाओ, एक और क्वेश्चन है इसके ऊपर, एक और क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो है वो हम लोग देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, how much energy is given to each coulomb, यानी कि अगर इसका हम लोग सॉल्यूशन करें तो सॉल्यूशन हमें दिया ईच coulomb, यानी कि Q का वैल्यू, चार्ज का वैल्यू हमें दिया हुआ है कितना, एक coulomb दिया हुआ है, ठीक है। Passing through a six volt battery, यानी कि V का वैल्यू हमें दिया हुआ है कितना, दैट इज सिक्स वोल्ट हमें दिया हुआ है। तो हमें एनर्जी पूछ रहा है, यानी कि वर्क डन का वैल्यू पूछा है कि कितना होगा। अब हमें फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला क्या पता है कि V इक्वल्स टू क्या होता है, W बाई Q। बताओ फॉर्मूला पता है, potential डिफरेंस को डिफाइन कैसे करते थे, The work done in bringing a unit positive charge from infinity at a point is called electric potential, है ना। इसी टाइप से हम लोग डिफाइन करते थे, बस वही निकालना है हमें। क्या निकालना है, W का वैल्यू, एनर्जी का वैल्यू, वर्क डन का वैल्यू, जो बोलो, है ना। वर्क डन भी एक टाइप में क्या है, अपने आप में वो भी एक एनर्जी है। तो सिंपल फॉर्म में आप लिख दोगे W इक्वल्स टू क्या, V into Q, है ना, V into Q। V, V का वैल्यू कितना है 6 और Q का वैल्यू कितना है 1, तो 6 वन जा 6, इतना क्या जूल। ये हमें सिंपल फॉर्म में इसका आंसर देखने को मिलेगा, यानी कि 6 जूल एनर्जी जो है वो फ्लो करेगा। ठीक है, तो इस बेसिस पे बहुत ही सिंपल फॉर्म में इसका आप आंसर कर सकते हो और एकदम प्रॉपर फॉर्म में इसका सॉल्यूशन आप दे सकते हो। आई होप कि ये सारा का सारा पार्ट आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगली इंटेक्स क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के साथ। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।